प्यारे विद्यार्थियों, अब देखिएगा जैसे राजस्थान के प्रमुख लोक देवता, कितना प्यारा टॉपिक और कितना अच्छा मोती लिख रखे हैं और सिंपल भाषा में। जे कोई आदमी छोड़ रहे दस साल पढ़े छोड़ दी और वो भी वापस अगर ये नोट्स पढ़ लेना तो उसके अंदर भी एक जान आ जाएगी और उसको लगेगा कि मैं librarian नहीं, मैं राजस्थान के अंदर आरएस की तैयारी कर सकता हूँ, librarian क्या है। हेलो नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, O S I for library science में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं आपका मित्र संपत राज। राजस्थान के अंदर एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी के रूप में आपके पास में librarian ग्रेड सेकंड की वैकेंसी आई थी। प्यारे विद्यार्थियों, इतना लंबा समय भी मिला है आपको पढ़ने के लिए और librarian ग्रेड सेकंड को आप हल्के में कतई न ले। इसके अंदर दो भाग में पेपर होता है, आप सबको पता है, भाग अ और भाग ब। जो फर्स्ट पेपर होता है आपके, जिसमें राजस्थान सामान्य विज्ञान और राजस्थान के अलावा भारत और विश्व से संबंधित भी कुछ क्वेश्चन आएंगे आपके। इसके अलावा राजस्थान पॉलिटी हो या इंडिया पॉलिटी, इनसे संबंधित राजस्थान करंट अफेयर से संबंधित भी बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ज़्यादातर बच्चे ये कंफ्यूज रहते हैं और बहुत सारे मेरे पास भी पर्सनली मैसेज आए और कमेंट में भी आता है कि सर फर्स्ट पेपर की तैयारी कैसे करें, क्योंकि सेकंड पेपर में हमें कोई डर नहीं है क्योंकि सुमेर सर हैं। तो सेकंड पेपर का तो आप चिंता की आवश्यकता ही नहीं है, आप सबको पता है। सबसे बड़ी चिंता का विषय है आपका पेपर फर्स्ट, और वास्तव में चिंता करने जैसा है क्योंकि फर्स्ट पेपर नॉर्मली पेपर नहीं है, उसका सिलेबस भी बहुत ज़्यादा है। सेकंड पेपर में आपके यूनिट फिक्स हैं और सुमेर सिंह सुमेर सर की आप कंटिन्यू क्लास ले रहे हो तो मुझे लगता है कि लाइब्रेरी में इससे अलावा आपको और भी कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। अब आपके जो सबसे बड़ा चिंतन का विषय है पेपर फर्स्ट, और पेपर फर्स्ट को लेकर आज कंप्लीट अपन एनालाइज करेंगे, कंप्लीट इस सिलेबस के बारे में चर्चा करेंगे कि ये सिलेबस किस प्रकार से तैयारी करना है, एक स्मार्ट रणनीति के साथ पढ़ाई कैसे की जाती है, कम समय के अंदर अच्छा सिलेबस और वास्तव में एग्जामिनर कौन से टॉपिक से और किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, वर्तमान समय का पैटर्न क्या है, वर्तमान समय में राजस्थान में किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं, क्या नए जिले को लेकर क्वेश्चन बन सकते हैं, क्या राजस्थान में नवीनतम जीके पूछा जाएगा क्या, बहुत सारे क्वेश्चन आपके करंट अफेयर्स राजस्थान का आएगा या फिर इंडिया लेवल का करंट अफेयर्स आएगा, इन तमाम क्वेश्चन के आंसर आज आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। 10 मिनट का वीडियो है, स्क्रिप्ट ना कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा। हो सके जहां से मैं बता रहा हूं सिलेबस विस्तृत रूप से, उस सिलेबस में से ही हो सके आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। चलो हम बात करते हैं rajasthan librarian 2024 grade second paper one syllabus कैसे तैयार करें इसके बारे में। तो सबसे पहले कोई भी वैकेंसी की तैयारी करें तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि उसका सिलेबस क्या है।
प्यारे विद्यार्थियों, अगर आपने अभी तक अपना जो टेलीग्राम ग्रुप है O S I for library science, अगर ये टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो इस टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि इसके ऊपर पीडीएफ, नोट्स, ई नोट्स या व्यवस्थित रूप से सारी जानकारी मिलती है। मैं भी, जी हाँ, मैं भी कुछ फर्स्ट पेपर से रिलेटेड जो भी मटेरियल हैं जो आपके एग्जाम में बहुत ही काम आने वाला है, वो मैं आपको इस टेलीग्राम पर उपलब्ध करवाने वाला हूं। तो आप सबसे पहले ये टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आपने अभी तक O S I for library science का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप डाउनलोड कीजिएगा, इसमें बहुत सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। हम बात करते हैं पेपर फर्स्ट की। प्यारे विद्यार्थियों, पेपर फर्स्ट को अगर अपन टारगेट करें तो इसमें एक राजस्थान जीके का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण रोल रहता है। आप लाइब्रेरियन ग्रेड सेकंड की तैयारी करते हो या फिर ग्रेड थर्ड की तैयारी करते हो, राजस्थान जीके स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। वर्तमान समय को देखते हुए राजस्थान जीके बहुत ही हाई लेवल से पूछा जा रहा है। आप राजस्थान जीके को कभी भी इजी मत लेना, हल्के में मत लेना। हाँ, पचास सवाल में से अगर एक सवाल ये आ गया कि रेगिस्तान का जहाज किसे कहते हैं, आप सोचेंगे भाई पेपर हल्को आ गया, पेपर हल्का नहीं आया। पेपर तीन बुद्धि को ध्यान में रखकर बनाया जाता है, मंद बुद्धि, तीव्र बुद्धि और मध्यम बुद्धि। ये मंद बुद्धि व्यक्तियों के लिए था। रेगिस्तान का जहाज किसे कहते हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, राजस्थान का वर्तमान मुख्यमंत्री कौन से हैं, राजस्थान का हृदय किस जिले को कहा जाता है। ये उन विद्यार्थियों के लिए हैं, आप कतई प्रसन्न नहीं हो। वर्तमान समय के पैटर्न के लिए आप ये मत सोचना कि आपका पेपर आपको सेलेक्ट करने के लिए लिया जाता है, बल्कि आपका पेपर है आपको वैकेंसी से बाहर करने के लिए लिया जाता है कि मैं कैसा पेपर बनाऊं ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी बाहर रह जाए, सेलेक्ट होने के लिए नहीं। सेलेक्ट होने के लिए बनाता था तो सारे के सारे सेलेक्ट हो जाते, बाहर कैसे किया जाए, तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम राजस्थान जीके की यहाँ पर बात करेंगे। प्यारे विद्यार्थियों, मैं राजस्थान जीके की बात करूँ, राजस्थान जीके के अंदर आप देखेंगे कि तीन पोर्शन आपको देखने को मिलेंगे राजस्थान जीके में। तीन पोर्शन में सबसे इंपॉर्टेंट राजस्थान की कला और संस्कृति, इस चैप्टर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं। राजस्थान की कला संस्कृति हर एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है। राजस्थान का भूगोल से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं और राजस्थान के इतिहास से संबंधित भी आपके बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। और एक है राजस्थान का करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स की आपको पीडीएफ उपलब्ध करवा दी जाएगी टेलीग्राम के ऊपर। जो मैं करंट अफेयर्स पढ़ा रहा हूं वो करंट अफेयर्स आप लोगों तक पहुंचा दिया जाएगा। हो सके हम आपको करंट अफेयर्स की क्लासें भी अगर पॉसिबल हुई तो वो दे देंगे, नहीं तो करंट अफेयर्स की पीडीएफ आप तक पहुंचा दी जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट आपके ऐप के अंदर और आपके टेलीग्राम ग्रुप में।
अब यहाँ पर है राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान का भूगोल और राजस्थान का इतिहास। मैटर आकर फंसता है यहाँ पर। यहाँ पर मैटर ये फंसता है कि हम जो राजस्थान जीके हैं वो नए तरीके से पढ़े या पुराना। माने तैतीस जिला याद को नहीं रहता, सरकार पचास जिला कर दिया। अब बताओ, तो अगर अभी तो पचास ही हुए, दिनों दिन क्वेश्चन की संख्या बढ़ती जा रही है, एग्जाम का स्तर बढ़ता जा रहा है, समय रहते अभी भी आप लग जाओ कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के अंदर भला हो जाए आपका, ठीक है ना। तो भाई देखो, राजस्थान के अंदर भूगोल के अंदर आपको नया जीके पढ़ना है बिल्कुल पचास जिलों के अकॉर्डिंग। सर ये पचास जिले कहाँ पर मिलेंगे? पचास जिले कोशिश करेंगे आपको पढ़ाने की, वरना इसकी पीडीएफ है वो आप तक उपलब्ध करवाने की पूरी कोशिश रहेगी, ठीक है ना। तो पहला आपके ये माइंड से निकाल लेना पुराना वाला, नया जीके पढ़ना है, अपडेटेड जीके पढ़ना है, कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है, एग्जामिनर कभी भी दे सकता है। नया पढ़ेंगे तो पुराना ऑटोमेटिकली हो जाएगा, पुराना का क्या पढ़ना है, नया पढ़ेंगे तो पुराना ऑटोमेटिकली हो जाएगा। पहले था सिवाना दुर्ग बाड़मेर में था, अब पढ़ते सिवाना दुर्ग बालोतरा में है, पर यह तो ध्यान है ना कि बालोतरा बाड़मेर से ही निकला है। कोई ये कहेगा क्या नहीं ऐसा बालोतरा तो अलवर से निकला है। तो भाई पुराना जीके नया जीके पढ़ेंगे तो पुराना ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब राजस्थान के अंदर ऐसे तो सिलेबस आपके बहुत छोटा दिखाई देता है, पर राजस्थान की भौगोलिक विशेषता यहाँ पर एक टॉपिक दिया है, इसके अंदर कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे दी। भौगोलिक विशेषता के अंदर आप राजस्थान की स्थिति और विस्तार का भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा। राजस्थान की जो स्थिति और विस्तार, स्थिति और विस्तार, इसका भी क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। भौतिक प्रदेश हैं राजस्थान के सारे भौतिक प्रदेश इसमें शामिल कर दिए गए हैं। जलवायु और जल निकासी, अब इस जल निकासी एक छोटे से चैप्टर के अंदर आपके देखो, जल निकासी के अंदर नदियां पूरी कंप्लीट दे दी हैं आपके, झील आपके कंप्लीट दे दी हैं, बांध आपके कंप्लीट दे दिए हैं और सिंचाई परियोजना इसमें आ गई है। अब बच्चा क्या सोचता है कि जल निकासी पढ़ना में, जल निकासी क्या पढ़ो, जल को कैसे कैसे बाहर निकाला जाता है, जल का संरक्षण कैसे किया जाता है। अब केवल एक जल निकासी टॉपिक के अंदर इतने सारे टॉपिक दे रखे हैं, नदियां, झील, बांध और सिंचाई परियोजना। जलवायु दे दिया कंप्लीटली, जलवायु जलवायु अब भूगोलवेत्ता के अनुसार भी, कोपेन के अनुसार दे दिया, थॉर्नवेट के अनुसार दे दिया। इसी प्रकार वनस्पति आ गई, इसमें वन वन वनस्पति, वन रिपोर्ट सब पढ़नी पड़ेगी। कृषि के अंदर कृषि, पशुधन के अंदर पशुधन, पशु गणना, पशु रिपोर्ट सब पढ़ना पड़ेगा। डेयरी विकास कार्यक्रम दे दिया आपको, जनसंख्या वितरण, वर्दी साक्षरता लिंगानुपात दे दिया, जनजातियां, उद्योग दे दिए और यहाँ पर पर्यटन के केंद्र भी दे दिए। कुल मिलाकर सबसे इंपॉर्टेंट ये है, सिलेक्शन उसी का होगा जो स्मार्ट तरीके से पढ़ेगा, और स्मार्ट तरीके पढ़ने का एक ही तात्पर्य है यहाँ पर, जो विद्यार्थी राजस्थान भूगोल को बजट 2024-25 का जो बजट आया था अभी वर्तमान में 10 जुलाई, बजट हमेशा एडवांस आता है, और एक आर्थिक समीक्षा, आर्थिक समीक्षा इसको मद्देनजर रखकर आर्थिक समीक्षा 2023-24 एक साल पहले की आती है, तो आर्थिक समीक्षा और बजट के आंकड़े को शामिल करके जो बंदा पढ़ेगा राजस्थान की भूगोल वो सबसे एडवांस में रहेगा, क्योंकि यही पूछा जाता है। अभी पूछा जाएगा राजस्थान में हाल ही में कौन सा बांध बन के तैयार हुआ, फिर उस बांध की भराव क्षमता पूछ लेंगे, कौन सी नदी पर बनाया गया, ये सारा इकोनॉमिक सर्वे के अंदर आपको मिलेगा। कहां पर मिलेगा? इकोनॉमिक सर्वे के अंदर आपको देखने को मिलेगा। क्लियर ना? तो यहाँ से आपके एक सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, पर क्वेश्चन यहाँ से मिलेंगे और बच्चे यहाँ कंफ्यूजन रहते हैं, इसको पढ़ते नहीं है, तो आर्थिक समीक्षा और 2024 के अनुसार आपको राजस्थान की भूगोल पढ़नी चाहिए। सीधा गए मगरा विकास कार्यक्रम में कितने जिले सम्मिलित है, सीमावर्ती क्षेत्र विकास कार्यक्रम में किन किन जिलों को सम्मिलित किया गया। अब उसमें फलोदी शामिल नहीं है, अनूपगढ़ को शामिल किया गया, जबकि सरकार मानती है कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर छह जिले फलोदी भी शामिल है। जो राजस्व मंडल की पत्रिका आई थी उसमें फलोदी को शामिल कर लिया गया है। तो कहीं ना कहीं यहाँ कंफ्यूजन बना रहता है। राजस्थान का इतिहास ले लो, अब इसमें आपके सभ्यता दे दी कालीबंगा, आहाड़, गणेश्वर और बैराठ। ये अच्छा काम किया कि यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर नाम दे दिया भाई कालीबंगा, आहाड़ और गणेश्वर और बैराठ। अब आप क्या सोचते हो, आड़ सभ्यता आ गई तो मुझे केवल आड़ ही पढ़नी है। आहाड़ सभ्यता की तो उपसभ्यता है आपके गिलुंड सभ्यता। अब बताओ गिलुंड सभ्यता आहाड़ की उपसभ्यता है, बालाथल है, तो यह नहीं पूछी जाएगी क्या? अब यहाँ पर आपको सिलेबस में मोटे मोटे तौर पर दे देते हैं और बच्चे यहाँ से दिमाग से निकाल लेते हैं, मुझे तो गिलुंड पढ़नी नहीं है, मुझे बागोर पढ़नी नहीं है, आ, मुझे इसके अलावा बालाथल नहीं पढ़ना है, हमें कुराड़ा नहीं पढ़ना है। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपको राजस्थान की कंप्लीट सभ्यता पढ़नी है। आ गया सोती सभ्यता कहाँ पर है? सोती सभ्यता बीकानेर में है और कालीबंगा की तीसरी राजधानी भी कहा जाता है। आई बात समझ में? अब सोती का कालीबंगा सभ्यता से संबंध है, तो कहीं ना कहीं सभ्यता कंप्लीट पढ़नी है। आठवीं से अठारहवीं शताब्दी तक राजस्थान का इतिहास पूरा पढ़ना है, जिसमें गुर्जर प्रतिहार वंश हो, अजमेर के चौहान वंश हो, फिर मेवाड़ वंश हो, मारवाड़ हो, बीकानेर का राठौड़ वंश हो, अजमेर ये किशनगढ़ का राठौड़ वंश अलग से पढ़ना है आपको, आमेर का कछावा वंश हो, फिर आपके जाट वंश हो, भाटी राजवंश हो, यादव राजवंश हो, ये कंप्लीटली इसके अंदर दे दिया है। यहाँ पर देखो गुजर प्रतिहार, अजमेर के चौहान वंश, दिल्ली सल्तनत के साथ संबंध, मेवाड़, रणथंभौर और जालोर। अलाउद्दीन खिलजी हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आएगा, अकबर आएगा। रणथंभौर का अभियान, चित्तौड़गढ़ दुर्ग का साका और जालोर का और सिवाना का पढ़ लेना, आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पेपर आएगा, उस दिन देख लेना, ठीक है ना। खिलजी सल्तनत और मुगल के संबंध हमेशा आएगा। राजस्थान मुगल राणा सांगा दे दिया, प्रताप दे दिया, आमेर के मानसिंह, चंद्रसेन, बीकानेर के राय सिंह और मेवाड़ के राजा राज सिंह के बारे में ये कंप्लीटली राजा दे रखे हैं, रट के रख दो। मैं कहता हूं कि अगर मैं आपको ये पेपर बना के दे दूं ना, फाड़ के रख दूं मैं, राणा सांगा जन्म कुंडली निकाल दो उसकी, है क्या औकात? इतिहास से बढ़कर क्या चीज है, क्या है? हमने सबसे पहले उठाया, मान लीजिए क्या यहाँ पे क्या लिख रहा है, राणा सांगा, राणा सांगा के पापा का नाम क्या है भाई, माता का नाम क्या है, जन्म कहाँ हुआ, कब हुआ, इनके घोड़े का नाम क्या है, युद्ध कहाँ कहाँ पर हुआ, इन्होंने किन के साथ संघर्ष किए थे, इनके सेनापति कौन थे, बस। और उन्हीं को बार बार रटो, उसी को बार बार रटो, ऐसे ही तो क्लियर होगा। फिर स्वतंत्रता संग्राम इतिहास आ गया, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आ गई, राजनीतिक जागृति आ गई, प्रजामंडल आंदोलन, किसान जनजाति आंदोलन और राजस्थान का एकीकरण, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसकी स्थापना करने वाला अध्यक्ष थे, स्थापना करने वाला अलग है, अध्यक्ष अलग है, प्रथम अध्यक्ष अलग है, बाद का अध्यक्ष अलग है, साथ में सदस्य तक का पूछा जाता है। सदस्य ने उस समय कोई विशेष प्रकार की पत्रिका है, कुछ विशेष प्रकार का संगठन है, कोई समिति है, अगर कोई सभा का गठन किया गया है उसके बारे में पूछा जाता है और उसका अध्यक्ष कौन था उसके बारे में। फिर ये भी पूछा जाता है उस समकालीन शासक कौन था, इसकी स्थापना बाहर हुई या अंदर हुई, वहां पर कोई दिवस मनाया गया नहीं मनाया गया। सीधा आता कृष्ण दिवस का संबंध किस प्रजामंडल से है, आ गया सवाल। सीधा आ गया राजस्थान का कौन सा प्रजामंडल है जिसकी स्थापना राजस्थान के बाहर, आप क्या सोचे कोलकाता का कहूंगा, मुंबई में हुई, अब वहां पर आप फंस गए, बीकानेर होगा नहीं वहां। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं और आपके एग्जाम में सीधा देखने को मिलेगा। राजस्थान का एकीकरण आ गया, सात चरण बढ़िया इंपॉर्टेंट है, अच्छे हैं। इसी प्रकार कला और संस्कृति के बारे में बात करें तो राजस्थान के लोक देवता देवियां हैं, राजस्थान के संत संप्रदाय, मंदिर, किले, महल, हवेलियां, छतरियां, कुंड सब पढ़ने आपको। पेंटिंग विभिन्न स्कूल, मेवाड़ स्कूल है, मारवाड़ स्कूल है, ढूंढाड़ है, हाड़ौती है, कंप्लीट। क्या पढ़ना है, प्रमुख चित्रकार कौन है, प्रमुख चित्र कौन से है, कैसे रंगों का प्रयोग हुआ, कौन से वृक्ष का प्रयोग हुआ, पशुओं के रूप में किसका प्रयोग हुआ था, वहाँ के प्रमुख चित्रकार कौन कौन थे, ठीक है ना, उनके समकालीन कोई प्रसिद्ध चित्र हुआ हो तो सीधा आता है। श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी नामक चित्र है किस राजा के समय बना था, तेज सिंह के समय। दूसरा सवाल आ गया कब, 1960 में। तीसरा आ गया किसने बनाया, कमलचंद ने। ऐसे सवाल आते हैं।
मेले त्योहार, ए लो भाई, करवा चौथ आएगी, तीज आएगी, दशहरा आएगो, नौ नौरता दसा दशहरा बीसा दिवाली। तो बडेरा यहाँ कहता बेटा कहावत याद रखो, एक कहावत अटे काम आवे। नौ दिन से नौरता, दसा दशहरा और बीसा दिवाली। नौ दिन के नौरता होता है, दसवें दिन दशहरा होता है और दशहरे के बीस दिन बाद दीपावली का त्यौहार आता है। मजा आवे कि नहीं आवे? तो विशेष रूप से लड़कियां तो छोड़ने वाली है नहीं मेला त्यौहार का। ऐसी दिया कि तीज त्यौहार कब मनाया जाता है, आप छोड़ने वाले हो क्या? आप बोलेंगे तीज वो बताओ छोटी या बड़ी? बड़ी आवे भादवारे में कृष्ण पक्ष की तृतीया, छोटी आवे सावन में शुक्ल पक्ष की तृतीया। बत्ते बताओ मेला त्योहार हम छोड़ने वाले नहीं है। करवा चौथ कब आती है, ठीक है ना। इस प्रकार से रीति रिवाज, पोशाक, आभूषण, लोक संगीत, लोक नृत्य, भाषा और साहित्य, बहुत ही प्यारा टॉपिक है, बढ़िया टॉपिक है, मेरिट लेवल कवर करते हैं। तो राजस्थान जीके की आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी, अभी मैं बताऊंगा क्यों नहीं है। राजस्थान की राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था कंप्लीटली आपको पढ़ना है। राज्य मानवाधिकार आयोग, राज्य सचिवालय एवं मुख्य सचिव हैं, मुख्यमंत्री, मंत्रिमंडल क्या है, मुख्यमंत्री को लिखो, मुख्यमंत्री से संबंधित सारे प्रावधान लिख लो, मुख्यमंत्री का कार्य से लगाकर मुख्यमंत्री का जो त्याग पत्र है वो कौन कौन से आर्टिकल के तहत होता है। एक पेज के अंदर मुख्यमंत्री को फाड़ दो, एक पेज में, इस प्रकार से ही पढ़ना आपको। राजस्थान में करंट अफेयर, सामाजिक आर्थिक से संबंधित राज्य स्तरीय प्रमुख सामाजिक मुद्दे, घटनाएं, राजनीतिक, खेल और खेल के पहलू। कुछ भी मतलब नहीं है आपको, राजस्थान में जो घटना हो रही है वो सब पढ़नी है, ऐसे नहीं मैं केवल खेल पढ़ूं। क्रोनोलॉजी, हर महीने की क्रोनोलॉजी में राजस्थान का करंट अफेयर्स आता है, वो रट लो, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। न्यूज़पेपर न्यूज़पेपर पढ़ने की जरूरत ही नहीं है आपको, ठीक है ना। विश्व एवं भारत का सामान्य ज्ञान, महाद्वीप कोई ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है। महासागर एवं उनकी विशेषताएं, वैश्विक पवनें और प्रणाली, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर कोई बच्चा यहाँ फंसता है। पर्यावरण मुद्दे और रणनीतियाँ, वैश्वीकरण और उनके प्रभाव, जनसंख्या वितरण, प्रवास के बारे में, भारत भौतिक विशेषता यानी कि भारत की भौगोलिक विशेषता सारी आ गई, मैदानी भाग आ गया, पठारी भाग आ गया, नदियों वाला भाग आ गया, सब आ गया। मानसून प्रणाली बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही शानदार, जल निकासी नदियाँ वगैरह इसमें आ गई, झीलें बांध वगैरह, वनस्पति ऊर्जा कंप्लीट। मैं ये कह सकता हूँ भारत की ज्योग्राफी आपको पढ़नी चाहिए, भारत का भूगोल इसके अंदर आपके कंप्लीटली दे रखा है, पढ़ना चाहिए आपको, ठीक है ना, खान खनिज को छोड़ के। भारतीय अर्थव्यवस्था में भारतीय कृषि उद्योग सेवा क्षेत्र में वृद्धि विकास, भारत विदेश व्यापार रुझान संरचना, ये आप भारत की आर्थिक समीक्षा पढ़े। इसमें इसमें क्या पढ़ना है, भारत की आर्थिक समीक्षा, हंड्रेड परसेंट वहीं से क्वेश्चन आएगा और कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं है। भारतीय अर्थव्यवस्था में भारतीय आर्थिक समीक्षा पढ़ ला, आर्थिक समीक्षा के जितने भी आंकड़े आएंगे वो इसमें शामिल कर लेंगे, ठीक है ना।
भारतीय संविधान एवं राजनीतिक व्यवस्था एवं विदेश नीतियों के बारे में, कर्तव्य राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, भारतीय राष्ट्रीय राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के कार्यकाल के बारे में दे रखा है, राजनीतिक दल और दबाव समूह के बारे में Pyarelal ji Sankhla, P L Sankhla sir ने आपको पॉलिटी पढ़ा रखी है ऐप के अंदर, आप देखे जाकर बहुत ही शानदार तरीके से। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये जो टॉपिक है इसको आपको पढ़ने और एक शैक्षणिक मनोविज्ञान, इसको छोड़ना मत भाई। काफ़ी बार कोई एग्जाम में दे देते हैं पर एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आता और काफ़ी बार क्वेश्चन आते हैं। शैक्षणिक मनोविज्ञान का मतलब होता है सकारात्मक सोचकर आप उत्तर दे। अब वो जमाना नहीं गया, वो अब आपको पढ़ना पड़ेगा इसको। अलग अलग प्रकार के सिद्धांत हैं इनमें। थॉर्नवेट ने क्या किया था, बांडूरा ने क्या किया था, गेट्स ने क्या दिया था, क्रो एंड क्रो ने क्या दिया था, बहुत सारे बहुत सारे मनोवैज्ञानिक हुए थे जिनको शायद ये मनोवैज्ञानिक सब बाहर के हैं, कोई इटली के हैं, कोई आयरलैंड के हैं, कोई थाईलैंड के हैं, कोई ब्रिटेन के हैं। भारत के मनोवैज्ञानिक नहीं हुए। भारत के मनोवैज्ञानिक होते थे हमें पढ़ने में मजा आता था। कोई भी परिभाषा आती है और परिभाषा के आगे उसका नाम आता है, ये किस मनोवैज्ञानिक का है। और हमारे यहाँ पर भारत के होते मनोवैज्ञानिक का नाम होता है लाबूराम, कि ये परिभाषा लाबूराम ने दी, ये परिभाषा मोतीराम ने दी, यह परिभाषा डगड़ाराम ने, ये परिभाषा हमारे एक मनोवैज्ञानिक महिला थी जिसका नाम था दाकुड़ी बाई। इस प्रकार से क्वेश्चन आते तो हम कर लेते, पर करे क्या, हमारे यहाँ मनोवैज्ञानिक हुए नहीं, सब बाहर के। सीधा आएगा, जैसा आएगा बच्चों के विकास के बारे में, क्रो एंड क्रो ने क्या परिभाषा दी, गेट्स ने क्या परिभाषा दी, थॉर्नडाइक ने क्या परिभाषा दी, वॉटसन ने क्या परिभाषा दी थी। ऐसे ऐसे अब हमें ये नाम ही नहीं आते हैं। हिलगार्ड ने क्या परिभाषा दी, हिलगार्ड है ना, ऐसे शब्द है, उसने क्या परिभाषा दी थी, स्किनर ने क्या परिभाषा दी थी। मारवाड़ी शब्द होते ना, मजा आ जाता, फाड़ के रख देते पेपर को, हैं। लाबूराम ने क्या परिभाषा दी थी, हमारे यहाँ पर यही नाम मिलते हैं। जगदीश ने क्या परिभाषा दी थी, मोहन ने क्या परिभाषा दी, <laughs> राम ने क्या परिभाषा दी। तो ये मनोविज्ञान आपके ऑलरेडी अनिल सर के द्वारा ऐप में पढ़ाई गई, बहुत ही बढ़िया है। अब प्यारे विद्यार्थियों, मैं ये क्लास लेकर आया हूँ, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि मैं चाहता हूँ कि पेपर फर्स्ट की तैयारी में मैं आपका कहीं ना कहीं साथ दूँ, आपका सहयोग दूँ। मैं चाहता हूँ कि पेपर सेकंड जिस प्रकार से आप स्ट्रॉन्ग किया है, पेपर फर्स्ट भी इतनी मजबूती से आप तैयार करें। और पेपर फर्स्ट मजबूती से तैयार करने के लिए मैं आप लोगों को एक बिगेस्ट सरप्राइज देने वाला हूं। आप लोगों के लिए एक बहुत ही शानदार चीज़ हमने तैयार की है। प्यारे विद्यार्थियों, कोई सब्जेक्ट टीचर है जो अपना 10 साल का अनुभव, विगत इतने साल ऑफलाइन में हजारों सिलेक्शन देने का अनुभव, राज्य की बात बाहर लाने का अनुभव, ये सारे के सारे अपने हैंड रिटन नोट्स के रूप में आपको दे दे। मैं खुद जो चीज़ें पढ़ाता हूँ और जो ऑफलाइन में बच्चों को देते थे और हज़ारों बच्चे सेलेक्ट होकर आज सरकार के विभाग में सेवाएं दे रहे हैं, वो नोट्स आप तक पहुंचाने का जवाबदारी। यानी कि ऑफलाइन में तो बच्चा आता है तो खुद लिखता है, पढ़ता है तो उनके पास आ जाता है, पर आज हमारे पास राजस्थान के हर गांव, ढाणी, मोहल्ले से बच्चे जुड़े हुए हैं और उन तक हम कैसे पहुंचे। हर बच्चा तो जोधपुर में नहीं आ सकता है, तो हमने उन बच्चों तक जुड़ने के लिए हमारे जो हैंड रिटन नोट्स हैं वो हमने कंप्लीट बना लिए हैं। हैंड रिटन नोट्स में अब आपको मिलेंगे एक तो मेरे राजस्थान के कला संस्कृति के नोट्स, सिंगल क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। राजस्थान का भूगोल उसमें भी बाहर जाने वाला नहीं है। राजस्थान का इतिहास और जिला दर्शन, ये कंप्लीट चार बुक का एक कॉम्बो है जो आपको मिलने वाला है। चार बुक के अंदर राजस्थान ज्योग्राफी की अभी हमारे आउट ऑफ स्टॉक चल रही है, क्योंकि हमने जैसे ही लॉन्च की थी तो बुक बहुत ज़्यादा निकल गई, तो हमारे अभी आउट ऑफ स्टॉक चल रही है। राजस्थान इतिहास और कला संस्कृति अभी अवेलेबल हैं, बहुत जल्द हम आपको इसका लिंक अवेलेबल करवा देंगे। अब राजस्थान जिला दर्शन है, सुमेर सर ने कहा कि राजस्थान के विद्यार्थियों के लिए एक विशेष चीज़ की जाए। हमारे जो साथ जुड़कर तैयारी कर रहे हैं आज यूट्यूब के ऊपर हो, चैनल टेलीग्राम के माध्यम से हो या फिर ऐप के माध्यम से हो, उन विद्यार्थियों के लिए विशेष क्या चीज़ रहने वाली है, तो उनको हम जिला दर्शन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट देने वाले हैं, बिल्कुल फ्री देने वाले हैं ये जिला दर्शन। तो जिला दर्शन फ्री कहाँ मिलेगी, इसके लिए आपको O S I for library science का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से, या फिर आप उसके टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना पड़ेगा। वहाँ पर आपको ये पीडीएफ के रूप में, सॉफ्ट कॉपी के रूप में आपको हम उपलब्ध करवा देंगे। रही बात इन तीन की, तो इन तीन का लिंक आपको जल्द ही अवेलेबल करवा देंगे। अब ये नोट्स कैसे दिखेंगे तो देखो भाई, मान लीजिए एक छोटा सा डेमो मैं आपको दिखा रहा हूँ, राजस्थान कला एवं संस्कृति हस्तलिखित नोट्स। पहली बात कक्षा छः से बारह तक पुस्तक एनसीईआरटी को पूरा सम्मिलित कर लिया गया है। नवीनतम पाठ्यक्रम है, ट्रिक के साथ संपूर्ण नवीनतम जिला दर्शन को सबको ऐड किया गया है। ये प्यारे विद्यार्थियों अब देखिएगा, जैसे राजस्थान के प्रमुख लोक देवता, कितना प्यारा टॉपिक और कितना अच्छा मोती लिख रखे हैं, और सिंपल भाषा में। जे कोई आदमी छोड़ी रहे, दस साल पढ़े छोड़ दी और वो भी वापस अगर ये नोट्स पढ़ लेना तो उसके अंदर भी एक जान आ जाएगी और उसको लगेगा कि मैं librarian नहीं, मैं राजस्थान के अंदर आरएस की तैयारी कर सकता हूँ, librarian क्या है। इन नोट्स के अंदर इन लाइनों में जान डाल रखी, अपनी देसी भाषा में लिख रखे हैं, आप अपने तेरी भाषा में लिख रही बड़ा है। जैसे अपन बात करें, वह व्यक्ति जिन्होंने धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, गो रक्षा व भूमि की रक्षा करते हुए लोगों में प्रसिद्धि पाई, वो लोक देवता कहलाते हैं।
पीर वह देवता जिनकी हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्म में पूजा की जाती है, वो पीर कहलाता है। राजस्थान में पांच पीर हुए जिन्हें पंच पीर कहते हैं। इनके लिए एक लोकोक्ति प्रचलित हुई, पाबू हड़बू रामदेव मांगलिया मेहा, और पांचों पीर पदार्थ जो गोगा जी जे हाँ। तो ये बिल्कुल सिंपल भाषा में लिख रखे। ये देखो ट्रिक के साथ पंच पीर में पांच देवता कैसे याद करें। गोपाराम, हमारे यहाँ पर पुराने आदमियों का नाम ऐसे होता रहा, गोपाराम, डगड़ाराम, लाबूराम, छगाराम। तो गो माने गोगा जी, पा माने पाबू जी, रा से रामदेव जी, ह से हड़बू जी और म से मेहा जी। मजाल पड़ी कोई कहते मुझे याद नहीं हो रहा है। तुम औकात होनी चाहिए पढ़ने की, तुम लेके बैठो तो सही, नोट्स खुद कहेंगे मैं याद हो रहा हूँ, तुम बस बिन मन भी लेकर बैठ जा, तेरा मन नहीं है पढ़े में तो भी खोल के बैठ जा, याद हो जाएंगे। जैसे पाबू जी के बारे में तो देखो, पिता का नाम क्या था, माता का नाम, जन्म स्थान कहाँ पर है, पत्नी का नाम, बहन का नाम, भाई का नाम, गुरु और घोड़ी का नाम क्या है। यहाँ पर साथ में कहानी को मेंशन कर दिया हमने। मारवाड़ में राठौड़ वंश की नींव रावसिया ने रखी, रावसिया के बाद आसनाथ, आसनाथ के बाद दोहड़, दोहड़ के बाद राव धांधल हुए और राव धांधल के घर में पाबूजी राठौड़ का जन्म हुआ। इतना व्यवस्थित रूप से मैटर लिख रखा है। हम इसके बाद बात करें तो देखो ये पाबूजी के उपनाम एक साथ हमने मेंशन कर दिए हैं। पाबूजी के सहयोगी कौन कौन से थे? चांदा, डेमा, हरमल, खापू, पेमा, खंगार, वासल। पाबूजी की फड़, पाबूजी के पावड़े, एकदम व्यवस्थित तरीके से पाबूजी से संबंधित रचनाएं कौन कौन सी, यहाँ से क्वेश्चन आता है। तो प्यारे विद्यार्थियों, महत्वपूर्ण बिंदु में प्रतीक चिन्ह बाईं ओर झुकी हुई पाग पगड़ी, बौद्ध चिन्ह बायां हाथ में भाला लिए हुए, अश्वरोही, पुजारी, भील, नायक, देवासी, रेबारी, रायका, थोरी जाति के लोग, यानी कि लोक देवता, लोक देवता आपके 18 पेज में लिख रखे हैं। और 18 पेज इसलिए हुए कि हाथ से लिखे हुए हैं और खुला मैटर लिख रखा है। बहुत ही बढ़िया मैटर। ये एक बुक के अंदर आपको दो सौ चौंसठ पेज की राजस्थान के कला संस्कृति की बुक है। दो सौ चौंसठ पेज दिख रहे हैं, पर अगर आप ठान ले तो मात्र 10 से 15 दिन में इस बुक को पढ़ लेते हैं। एक व्यक्ति आराम से पढ़े तो 10 से 15 दिन में इन नोट्स को आराम से पढ़ सकता है। पानी पीने की भी जरूरत नहीं है बीच में, ये बोल दूं मैं, ठीक है ना। दूसरी बुक लेकर बैठते हैं ना, दिमाग घूमता है, क्या पढ़े क्या छोड़े समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ छोड़ना कुछ ही नहीं है, सब पढ़ना है और लाइन टू लाइन पढ़ना है, जैसे मानो आपने नोट्स लिखे हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये नोट्स का लिंक आपको बहुत ही जल्द उपलब्ध करवा देंगे हम, कहाँ से किस प्रकार से आपको आ, लेने हैं तो हम वो लिंक देंगे, आप वहाँ से ये नोट्स ले सकते हैं। और LIBRARY SCIENCE के अंदर एक अच्छी तैयारी करके इस बार सिलेक्शन लेकर अपने माता-पिता, हमारा और अपने समाज का नाम रोशन कर सकते हैं। हम ऐसी आशा करते हैं। आ, मैं इस यूट्यूब चैनल के ऊपर बहुत सारे राजस्थान के वीडियो, राजस्थान करंट अफेयर्स काफ़ी ऐसे वीडियो लाने वाला हूं जो आपके एग्जाम में मील के पत्थर साबित होंगे। जो मैं शॉर्ट ट्रिक आपको दूंगा, जो छोटे-छोटे वीडियो दूंगा, वो आपके लिए रामबाण है और आपके सिलेक्शन में सहयोग करें। दूसरी बात यह है कि आप जो तैयारी करें ये राजस्थान 3rd grade में भी काम आएगी, librarian में सेकंड ग्रेड में भी काम आएगी और राजस्थान के अन्य एग्जाम में भी काम आएंगे ये नोट्स और जो आप तैयारी कर रहे हैं।
तो हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, आप बहुत बढ़िया तैयारी कीजिएगा। जय हिंद साथियों, नमस्कार।